आज दिनांक 3 जून 2020 को उत्तर प्रदेश में जारी उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में विवादित प्रश्नों पर माननीय लखनऊ खंडपीठ ने अपना फैसला सुनाते हुए पूरी भर्ती प्रक्रिया पर एक तरीके से स्टे लगा दिया है। दोस्तों, इस वीडियो के साथ बने रहिएगा यदि आप इस भर्ती से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तौर पर जुड़े हुए हैं, क्योंकि अब सरकार की अगली रणनीति क्या होगी और क्या कुछ उसके द्वारा विचार किया जा रहा है और क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है जैसा कि बातें निकल करके आ रही हैं सोशल मीडिया और न्यूज़ चैनल के माध्यम से। इन सभी पक्षों पर हम लोग विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं। तो यदि आप भी इस सभी से प्रभावित हो रहे हैं तो इस वीडियो के किसी भी पार्ट को बिना स्किप किए हुए बने रहें Career Bit के इस चैनल पर। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूँ कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। स्क्रीन पर आप माननीय लखनऊ खंडपीठ के द्वारा जो कोर्ट ऑर्डर दिया गया है श्री ऋषभ मिश्रा जी के केस में, उसका कोर्ट ऑर्डर आप देख पा रहे हैं। सबसे पहले आपको ये जानना अनिवार्य है कि किन प्रश्नों को लेकर के विवाद बना हुआ है। तो पहला प्रश्न आप देख पा रहे होंगे, शैक्षिक प्रशासन उपयुक्त विद्यार्थियों को उपयुक्त शिक्षकों द्वारा समुचित शिक्षा प्राप्त करने योग्य बनाता है, जिससे वे उपलब्ध साधनों का उपयोग करके अपने प्रशिक्षण से सर्वोत्तम को प्राप्त करने में समर्थ हो सके। यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? यह एक विवादित प्रश्न है। इसी प्रकार से दूसरा प्रश्न था, नाथ पंथ संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? अगला प्रश्न जिस पे विवाद बना हुआ है वो है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सामाजिक प्रेरक है? और एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी था कि इनमें से भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? ये सभी विवाद के घेरे में बने हुए प्रश्न और इन्हीं को लेकर के ये कोर्ट ऑर्डर जारी किया गया है। और माननीय कोर्ट ने क्या कुछ टिप्पणी किया है, अब अगली पैरा में आप पढ़ सकते हैं। In light of the above, I am clearly of the opinion that a case for interim relief has been made out by the petitioners. The notification dated 8/5/2020 whereby the final answer key has been issued is hereby stayed and all proceeding to notification date 8/5/2020 are also stayed only until next date of listing. इसका अर्थ ये हुआ कि 8 मई 2020 को जब इसके लिए फाइनल आंसर की जारी की गई थी, उस नोटिफिकेशन पर पूरी तरीके से स्टे लगा दी जाती है और उसके बाद की जो भी प्रोसीडिंग की गई थी, यानी कि उस नोटिफिकेशन के आधार पे जो भी जिला आवंटन सूची जारी किया गया, जो भी रिजल्ट जारी किया गया, उन सभी रिजल्ट और जिला आवंटन सूची पर एक तरीके से अगली सुनवाई जो कि होनी है दिनांक 12 जुलाई 2020 को, उस डेट तक पूरी तरीके से स्टे लग गया है।
ये तो बात हो गई स्टे के बारे में। अब बात करते हैं कि आगे क्या कुछ कहा है माननीय कोर्ट ने। तो माननीय कोर्ट ने यूजीसी के जो चेयरमैन हैं उनके संदर्भ में एक जो रिस्पोंडेंट बनाए गए हैं, इसमें पाँच, छः, छः और सात नंबर के जो रिस्पोंडेंट हैं, यह उनकी जिम्मेदारी होगी कि 10 दिन के अंदर अंदर वह यूजीसी को जो विवादित प्रश्न है न्यू दिल्ली में उनको इन क्वेश्चन को अवेलेबल कराना होगा और यूजीसी अपनी एक अलग से कमेटी बनाएगी विशेषज्ञों की और उसके बाद से इन विवादित प्रश्नों पर वह अपना रिपोर्ट सौंपेगी फिर से पीएनपी को और इन 10 दिनों में ये सभी प्रोसेस कंप्लीट करने हैं। उसके बाद से जब अगले डेट की सुनवाई होगी यानी कि दिनांक 12 जुलाई 2020 को, उसके बाद से इस रिपोर्ट को माननीय कोर्ट में रखा जाएगा और उसके आधार पर फिर माननीय कोर्ट अपना सुनवाई कंप्लीट करेगा। और जब 10 दिनों में ये रिपोर्ट यूजीसी से प्राप्त हो जाएगी विवादित प्रश्नों के संदर्भ में, उसके बाद से जो रिस्पोंडेंट हैं उनको तीन वीक का समय दिया गया है अपना आंसर काउंटर फाइल करने के लिए और इन सब के बाद से 12 जुलाई 2020 को अंतिम रूप से इस केस की सुनवाई हो सकती है। माननीय कोर्ट के द्वारा की गई टिप्पणी के बाद से आप देख रहे होंगे कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव के द्वारा दिनांक 3 जून 2020 यानी आज ही एक लेटर सभी जिले के बीएसए यानी बेसिक शिक्षा अधिकारी को लिखा गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती हेतु आयोजित सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की नियुक्ति के संदर्भ में। और यहाँ पर माननीय कोर्ट ने जो स्टे की बात कही थी उसी को कोर्ट करते हुए जो अभी वर्तमान में काउंसलिंग प्रक्रिया चल रही थी उस पर पूरी तरीके से रोक लगाने के लिए यह आदेश जारी किया जा चुका है। अब जानेंगे कि इन सबको लेकर के सरकार की अगली रणनीति क्या है। तो आप स्क्रीन पर एक न्यूज चैनल का फ्लैश देख पा रहे होंगे। यहाँ पर बातें निकल करके आ रही हैं कि अब सरकार के द्वारा इस फैसले को DOUBLE BENCH में चुनौती देने की बात कही जा रही है। यहाँ पर दूसरा आप न्यूज भी देख सकते हैं। अब जानते हैं कि क्या ऐसा कुछ संभव हो सकता है। तो माननीय कोर्ट के द्वारा जो आज COURT ORDER आया है उसमें इन विवादित प्रश्नों को लेकर के कोई भी फैसला नहीं दिया गया है। और कभी भी जब आप किसी फैसले के विरुद्ध माननीय DOUBLE BENCH में अपील करते हैं तो फैसले के विरुद्ध अपील होती है, ना कि रोक के विरुद्ध अपील होती है। तो इसमें अगर कोई फैसला दिया गया रहता विवादित प्रश्नों को लेकर के कि हम इतने कॉमन नंबर बढ़ा रहे हैं या फिर नहीं बढ़ा रहे हैं, अगर उस टाइप का कुछ फैसला होता तो उसको कोर्ट में फिर से चैलेंज किया जा सकता था। लेकिन इसमें सिर्फ स्टे लगा करके यूजीसी की अध्यक्षता में इस विवादित प्रश्नों को जांच कराने की बात कही गई है, ना कि कोई अभी अंतरिम फैसला दिया गया है। तो अभी तक के लिए जब तक कि इस मामले पर कोई स्पष्ट फैसला माननीय कोर्ट के द्वारा नहीं दिया गया है या फिर नहीं दिया जाता है, तब तक इसको DOUBLE BENCH में चैलेंज ही नहीं किया जा सकता है। दोस्तों, आप लोग का क्या कुछ कहना है कमेंट्स के माध्यम से, प्रश्न के माध्यम से जरूर बताइएगा। और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।